प्रणाम दोस्तों, आज इस एपिसोड में हम बात करने वाले हैं माँ लक्ष्मी जी के बारे में। यानी आप सभी को पता है कि हम अगर अध्यात्म भी करते हैं, आध्यात्मिक राह पे चलते भी हैं, लेकिन सभी व्यक्ति को जीवन में लक्ष्मी की तो ज़रूरत है ही। हम ऐसे नहीं कह सकते कि नहीं मुझे लक्ष्मी जी की ज़रूरत नहीं है, ऐसा कभी हो नहीं सकता। जो व्यक्ति संसारिक है या तो फिर जो भी कोई चीज़ में कार्यरत है, वो व्यक्ति को पैसे की ज़रूरत हमेशा रहती है। और भगवान ने भी ऐसे अच्छे से हमें बनाया है कि एक पेट नामक हमें अवयव दिया है, जिसके वजह से हमें काम तो करना ही पड़ता है। यानी ऐसे नहीं है कि पूरा दिन आराम से बैठे और पूरी ज़िंदगी भी निकाली, नहीं, क्योंकि भगवान को पता है कि अगर मानवी को अगर हम पेट नहीं देंगे तो वो पेट में अगर भूख नहीं लगेगी तो ये काम भी नहीं करेगा। तो ऐसा अच्छा सा खेल भगवान ने भी हमारे साथ खेला है। तो पेट की भूख मिटाने के लिए, अपने जीवन को सरलता से चलाने के लिए, अच्छी नई चीज़ें करने के लिए सभी व्यक्तियों को पैसे की ज़रूरत रहती है। तो आप सभी को पता है कि अगर पैसे की बात आते हैं तो हम सबसे पहले माँ लक्ष्मी की आराधना करते हैं, क्योंकि आप सभी को पता है कि भगवान विष्णु की पत्नी माँ लक्ष्मी वही है जो अगर हम पे प्रसन्न हो जाए तो फिर हमें किसी चीज़ की कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं रहती। तो माँ लक्ष्मी जी को प्रसन्न कैसे करें? और एक प्रश्न जो हम सभी सामान्य व्यक्तियों को सताता रहता है कि मैं मेरे घर में जो भी पैसा आता है उसे बचाऊं कैसे और वो मेरे घर में कैसे टिके। काफी लोगों को ये मैंने देखा है, परेशानी रहती है कि पैसा आता तो है लेकिन वो टिकता नहीं है, जैसे ही आता है वैसे ही चला भी जाता है। फिर वो किसी भी तरीके से हो, यानी दवाई की खर्चों में या फिर कहीं और नुकसान भी हो जाता है, तो ऐसे कुछ ना कुछ कारणों की वजह से वो पैसा टिक नहीं पाता है घर में। तो काफ़ी लोग सवाल पूछते हैं कि दीदी मैं क्या करूँ ताकि लक्ष्मी जी मेरे पे हमेशा प्रसन्न रहे और मेरे घर में जो भी पैसा आता है, बहुत भी नहीं पर जो भी कुछ आता है वो हमारे घर में अच्छे से रहे, टिके, तो उसके लिए मैं क्या कर सकती हूँ या क्या कर सकता हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको कहना चाहूँगी कि आपने लक्ष्मी जी की मूर्ति तो देखी होगी, तो प्रतिमा देखी होगी, उनकी छाया चित्र देखा होगा, तो उसमें लक्ष्मी जी एक कमल पे विराजमान है। तो उन्होंने जो चार भुजाएं हैं उसमें एक में कमल लिया है, दूसरे हाथ में भी कमल देखने को मिलता है, एक हाथ जो है उनका वो हमें हमेशा आशीर्वाद देते हैं, और जो चौथा हाथ है उसमें से सोने के सिक्के पड़ते हुए ऐसी प्रतिमा हमें देखने को मिलती है। तो जिस हाथ से वे आशीर्वाद देते हैं तो माँ लक्ष्मी हमेशा यही कहना चाहती है हमें सभी व्यक्तियों को कि मैं तुम्हारे घर में रहूंगी तो सही, लेकिन तुम्हारे घर में वातावरण वैसा होना चाहिए।
देखो, हमारे बुजुर्ग यानी हमारे दादी माँ, हमारे दादाजी हमेशा एक चीज़ हमें सिखाते आए हैं कि शाम के समय बेटा सोना नहीं चाहिए, शाम के समय दिया बत्ती करनी चाहिए, माँ लक्ष्मी हमारे घर में आती है। ऐसी कई सारी मान्यताएं चली आई है। तो मैं आपको यही कहना चाहूंगी कि घर में लक्ष्मी तभी टिकेगी जब आप आपके घर में वातावरण वैसा रखेंगे, आपके घर में साफ सफाई रखेंगे। क्योंकि हमारे यहाँ पे तो कहा जाता है कि जहाँ पे साफ सफाई होती है, शुद्ध वातावरण होता है, वहीं पे माँ लक्ष्मी विराजमान होती है या तो फिर माँ लक्ष्मी का आगमन होता है। कई सारे घरों में मैंने देखा है कि बिल्कुल साफ सफाई रखते नहीं है कुछ लोग, शायद उन्हें वक्त नहीं मिलता होगा या तो फिर कहीं काम में व्यस्तता होने की वजह से ये चीज़ कर नहीं पाते होंगे। ऐसे नहीं कहूँगी कि घर में कोई कुछ करता ही नहीं है, ऐसे नहीं होता है, सब अपने तरीके से काम करते रहते हैं। लेकिन कुछ घरों में मैंने देखा है कि काफ़ी ऐसे पुरानी चीज़ें भरी पड़ी होती है या तो फिर जो चीज़ें काम में आने वाली नहीं है फिर भी वो कहीं ना कहीं माले पे रखेंगे, उसको अच्छे से किसी बॉक्स में भर के कहीं पे कोने में रख देंगे। तो ये सब चीज़ें नहीं कीजिएगा। जितना घर आपको साफ सुथरा रखने का मौका मिले उतना रखिए। घर में साफ सफाई कीजिए, अच्छी खुशबू वाली अगरबत्तियां, धूप लगाइए, घर का वातावरण बहुत ही अच्छे से रखिए। आपको पता होगा जब हम कहीं घूमने जाते हैं तो यहाँ कहीं होटल्स में भी हम रहते हैं तो वहाँ का एम्बियंस कितना अच्छा होता है। हम वहाँ पे जैसे ही जाते हैं वैसे हम बहुत ही प्रसन्नता अनुभव करते हैं। तो पहले मुंह से यही निकलता है कि वाह कितना एम्बियंस अच्छा है यहाँ का, यहाँ पे खुशबू कितनी अच्छी आ रही है, ऐसा लगता है मैं यहीं रह जाऊं। तो ये जो यहीं रह जाऊं वाला जो शब्द है वो होटल्स में ही हमें क्यों अच्छा लगता है, क्योंकि वहाँ पे सब साफ सफाई होती है, वहाँ पे अच्छी खुशबू आती है। तो यही चीज़ अगर हम हमारे घरों में करते हैं तो आपको क्या लगता है कि माँ लक्ष्मी जी हमारे घर में नहीं आएंगी? क्या उन्हें भी नहीं लगेगा कि हम यहीं पे बस जाए, यहीं पे रहें इनके साथ? तो ऐसे ही होता है, जितना घर आप साफ रखेंगे, स्वच्छ रखेंगे। और ये काम सिर्फ घर की लक्ष्मी का नहीं है, ये मैं सबको बोलना चाहूंगी कि ये सिर्फ महिलाओं का काम नहीं है कि घर की साफ सफाई रखना, घर के पुरुषों की भी उतनी ही जवाबदारी रहती है या तो उनकी भी उतना ही लायबिलिटी है कि जितना घर में एक स्त्री काम करती है उतना पुरुष ने भी करना चाहिए। कभी-कभी महिलाएं थक जाती है पूरा काम करके, तो कभी-कभी आप भी उनका हाथ बटा दीजिए, उन्हें भी अच्छा लगेगा, वो भी खुश हो जाएंगी। जब घर की लक्ष्मी खुश होगी या तो प्रसन्न होगी तभी माँ लक्ष्मी खुश होने वाली है। लेकिन अगर आप आपके घर में आपकी जो लक्ष्मी जी हैं यानी आपकी जो पत्नी है, धर्म पत्नी है, उनको ही अगर आप खुश नहीं रखेंगे तो माँ लक्ष्मी आप पे कैसे प्रसन्न रहेगी। तो जितना ज़्यादा आप घर की स्त्री को सम्मान देंगे, उसकी बात का आप अच्छे से ध्यान रखेंगे, वो क्या कहना चाहती है वो अच्छे से सुन के लेंगे, ये सारी चीज़ें जब आप करेंगे तब जाके माँ लक्ष्मी प्रसन्न होने वाली है। अगर आप कितने भी मंत्र जाप कर ले, कितना भी कर ले, पर वो चीज़ नहीं होती है जब तक माँ लक्ष्मी ये नहीं देखेंगी कि आपके घर में कितनी साफ सफाई है, आप अपने घर में जो भी एक शक्ति स्वरूप जो स्त्री है उसका आप सम्मान करते हैं नहीं करते हैं।
वो सब चीज़ें देखने के बाद ही भगवान प्रसन्न होता है। ऐसे नहीं है कि हमने इतनी मालाएं कर ली तो भगवान हम पे प्रसन्न हो गए, ऐसे नहीं है। आपके आसपास जितने भी लोग हैं उनको आप कैसा रखते हैं, आप उनको खुश रखते हैं या फिर आप उन्हें कुछ बुरा भी बोल देते हैं, तो ये सारी चीज़ें करते हैं तो आपके कर्म बीज बनने लगते हैं। तो आप हमेशा अपने कर्म अच्छे कीजिए, घर की स्त्री को सम्मान दीजिए, उनका भी ख्याल रखिए, उन्हें भी पूछिए कि उन्हें क्या चाहिए नहीं चाहिए, तो ही वो शक्ति जागृत होगी। और वो शक्ति अगर जागृत रहती है, प्रसन्न रहती है, तो माँ लक्ष्मी हमारे घर में आती है। तो ये दो चीजें हमें याद रखनी है कि घर में साफ सफाई अच्छे से करनी है, घर साफ सुथरा रहना चाहिए। जो चीजें हमें इस्तेमाल में आने ही नहीं वाली है उन्हें रख के क्या करेंगे, इससे अच्छा है उसे कहीं अच्छी जगह किसी को दान दे दीजिए, या तो फिर कोई जरूरत वाली व्यक्ति है कि उसे वो चीज सच में उसे वो इस्तेमाल करना चाहता है या उसे जरूरत है वो चीज की, तो उसे दे दीजिए। कई लोगों को मैंने देखा है कि कपड़े पहनते तो कम है लेकिन पूरा कपबोर्ड उनका भरा हुआ होता है, अगर कपबोर्ड खोलेंगे तो सारे कपड़े बाहर आ जाते हैं। ऐसे नहीं कीजिएगा, जितना जरूरी है, जितना पर्याप्त है हमारे जीवन में हमारे लिए, उतनी ही चीज रखिए घर में। सब एक्स्ट्रा चीजें घर में भर के नहीं रखिएगा, क्योंकि कभी-कभी जो बंद चीजें पड़ी रहती है उससे नेगेटिविटी ज्यादा बढ़ने लगती है घर में। तो ज्यादा चीजें जो काम में नहीं आने वाली है उसे अपने घर से निकालिए, उसे कहीं अच्छी जगह उसका विसर्जन कीजिए या फिर किसी को दे दीजिए या तो फिर उसे बेच दीजिए, क्योंकि कुछ कुछ चीजें तो हर किसी को नहीं दे सकते। तो उसे अच्छे से उसका कामकाज खत्म कीजिए ताकि नेगेटिविटी नहीं बनेगी घर में, पॉजिटिव रहेगा, वातावरण भी अच्छा रहेगा, साफ सुथरा घर रहेगा। और दूसरा है कि हमारे घर में जो शक्ति स्वरूप है, जो महिलाएं हैं, उन्हें सम्मान दीजिए। तो ऐसे आप अपने घर में लक्ष्मी जी जो आने वाली है उसे टिका सकते हैं। दूसरा एक उपाय मैं इसमें बताने वाली हूँ ये वीडियो में कि लक्ष्मी जी का एक मंत्र है, उसका आप ज्यादा उच्चारण कीजिए तो उससे भी आपको अच्छे से घर में लक्ष्मी आएगा, या जो भी आप बिजनेस कर रहे हैं या तो फिर जहाँ पे भी आप जॉब कर रहे हैं वहाँ पे अच्छे से बढ़ोतरी होगी, धन सुख समृद्धि शांति घर में रहेगी। तो उसके लिए एक छोटा सा अच्छा सा एक बीज मंत्र है, वो है श्रीम। तो ये श्रीम का जो मंत्र है इसको ज्यादा उच्चारण कीजिएगा। कौन सी माला लूं तो स्फटिक की माला, तुलसी की माला, रुद्राक्ष की माला, कोई भी माला आपके पास जो भी माला है उसके ऊपर आप इसका उच्चारण कर सकते हैं, माला का जप कर सकते हैं। अच्छे साफ सुथरे कपड़े पहनिए, धुले हुए वस्त्र पहनिए, स्नान कीजिए और फिर ये मंत्र आप कर सकते हैं। कितनी बार? तो दिन में आपको जब भी वक्त मिले तब कीजिए, शाम के समय सात बजे के बाद कर सकते हैं। कितनी मालाएं करूं? तो आपका जितना समय आपके पास है उतना ही कीजिए। मंत्र है श्रीम, श्रीम। कुछ लोग हवन भी करना चाहते हैं तो हवन करते समय हम ये मंत्र कैसे बोलेंगे? श्रीम स्वाहा, श्रीम स्वाहा। तो हवन करते समय हमें आहुति देनी है चावल, घी और गुलाब की कुछ पंखुड़ियों की। तो ऐसे आप हवन भी कर सकते हैं। अगर मंत्र जाप करने का आपको वक्त नहीं मिलता है तो रविवार के दिन या तो कोई भी दिन आपको जब छुट्टी है तो शाम के समय आप ये हवन कीजिए, उसके वाइब्रेशंस आपके घर में घूमेंगे और माँ लक्ष्मी आपके घर में जरूर प्रकट होंगी और आएंगी।
तो ये सारी छोटी छोटी चीज़ें हैं, वो आप इसे अपने घर में अप्लाई करना जैसे ही शुरू करेंगे वैसे ही आपको रिजल्ट देखने को मिलने वाले हैं। तो ये ऐसे ही जो भाई ने पूछा था कि लक्ष्मी को मैं हमारे घर में कैसे टिके, उसके लिए मैं क्या करूं, उसके लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक आप ये मंत्र का ज़्यादा से ज़्यादा उच्चारण कीजिए, श्रीम। अगर इस वीडियो को आप पसंद करते हैं तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। कुछ विचार अगर आप शेयर करना चाहते हैं या तो आपके अनुभव शेयर करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखिए। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में, धन्यवाद।